साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए यूपीएससी, MPPSC, ssc, यूपीएसआई, banks और अन्य सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स। यहां पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी विथ एक्सप्लेनेशन, क्योंकि जैसा कि आपको पता है अब जो भी एग्जाम्स हो रहे हैं हर एक एग्जाम में आपके करंट अफेयर के प्रश्न सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। सबसे ज़्यादा वेटेज जो है वो करंट अफेयर्स का हो गया है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमने यह सीरीज चालू की है। हर एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी देंगे, उसका आंसर भी नीचे लिखा रहेगा, साथ ही साथ में उसका जो एक्सप्लेनेशन होता है वो भी प्रश्न के नीचे ही लिखा रहेगा, जिससे कि जब आप हमारी इस पीडीएफ फाइल को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करें तो आपको रिवीजन करने में कोई परेशानी नहीं हो। इसी बात को ध्यान में रखते हुए टिक मार्क की जगह हम आपको आंसर ही प्रोवाइड करा देते हैं साथ ही साथ में, ठीक है। तो आपको बता दें sports current affair, Madhya Pradesh current affair, इसके साथ ही साथ में अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय घटना संग्रह, जितने भी आपके यहाँ पर करंट अफेयर के प्रश्न बनते हैं उन सभी करंट अफेयर के प्रश्नों को हम डेली कवर करते हैं। तो सभी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए प्रश्न नंबर एक की ओर चलते हैं। तो देखिए प्रश्न नंबर एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है यहाँ से। तो देखिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने दुनिया का पहला माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर को लॉन्च किया है। इसका नाम क्या है यह आपसे पूछा जा रहा है कि किस नाम से यहाँ पर विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। अब ये क्या होता है इसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। ऑप्शन ए है दक्ष, ऑप्शन बी है एटलस, ऑप्शन सी है नैनो स्नीफर, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो सही आंसर है सी, यानी कि नैनो स्नीफर के नाम से यहाँ पर लॉन्च किया गया है। आइए इसके बारे में आपको कुछ जानकारी देते हैं। तो शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने नैनो स्नीफर के नाम से एक विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर को लॉन्च किया है। यह डिवाइस 10 सेकंड से भी कम समय में विस्फोटकों का पता लगा सकता है। ठीक है, आत्मनिर्भर पहल के तहत 100% मेड इन India है। यह विस्फोटक टेस्ट डिटेक्टर के लिए भारत की दूसरों दूसरी देशों पर जो है निर्भरता को कम करेगा। देखिए ट्रेस डिटेक्टर क्या होता है, विस्फोटक टेस्ट डिटेक्टर। देखिए जैसा कि आपको पता है कि कई क्षेत्र जैसे नक्सलवादी क्षेत्र होते हैं या फिर किसी की किसी भी देश का बॉर्डर होता है, तो वहाँ पर क्या लैंडमाइंस बिछा दिए जाते हैं, यानी विस्फोटक बिछा दिए जाते हैं, जिससे जब भी कोई जवान पर कदम रखता है तो विस्फोटक में विस्फोट हो जाता है और बहुत ज़्यादा यहाँ पर जान की जो है हानि होती है भारतीय सेना को। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए 100% मेक इन India आत्मनिर्भर भारत के तहत यह है कार्यक्रम लॉन्च किया गया है, जिसमें कि एक विस्फोटक टेस्ट डिटेक्टर को यहाँ पर लॉन्च किया गया है, जिसका नाम क्या है तो नैनो स्नीफर के नाम से इसको बनाया गया है। ठीक है, इससे पहले हमने आपको रोबोटिक्स वाली वीडियो में ऐसे ही एक रोबोट के बारे में बताया था। भारत ने एक रोबोट बनाया था, उसका नाम क्या है, क्या आपको याद है? तो हम आपको बता दें दक्ष नाम का भारत ने एक रोबोट बनाया था, वो भी यही कार्य करता था, यानी कि एक विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर रोबोट था वो, जिसका नाम था दक्ष। ठीक है, तो वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। साथ ही साथ में इस प्रश्न से संबंधित इतने सारे प्रश्न आपके बन सकते थे। शिक्षा मंत्री कौन है तो रमेश पोखरियाल निशंक है, ये भी प्रश्न आपका बन सकता है, तो याद रखिएगा। ठीक है, दस सेकंड से भी कम समय में यह विस्फोटक का पता लगा लेता है। चलिए प्रश्न नंबर दो की ओर चलते हैं।
तो देखिए प्रश्न नंबर दो, भारत में इनमें से किस देश को 100 करोड़ रुपए के गश्ती जहाज सौंपे हैं? जैसा कि आपको पता है अभी भारत यहाँ पर अपने पड़ोसी जो देश हैं उनकी सहायता में लगा हुआ है, तो इसी के तहत भारत ने अभी हाल ही में 100 करोड़ रुपए के गश्ती जहाज अभी किसको सौंपे हैं? अभी गश्ती जहाज क्या होते हैं इसके बारे में भी हम आपको पूरी जानकारी देंगे। पहले ऑप्शन की ओर चलते हैं। ऑप्शन ए है रूस, ऑप्शन बी है सर्बिया, ऑप्शन सी है सेशेल्स या फिर ऑप्शन नंबर डी है मालदीव। चलिए आंसर की ओर चलते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि सेशेल्स को भारत ने 100 करोड़ रुपए के गश्ती जहाज सौंपे हैं। आइए देखते हैं। तो देखिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सेशेल्स के राष्ट्रपति वेवेल रामकलवान के बीच आभासी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने औपचारिक रूप से 100 करोड़ रुपए के गश्ती जहाज पीएस जोरोस्टर को सेशेल्स को सौंप दिया है। तो जहाज का नाम याद रखिएगा, जहाज का नाम क्या है? पीएस जोरोस्टर, ठीक है। 100 करोड़ रुपए के गश्ती जहाज यहाँ पर सौंपे गए हैं। इस जहाज की समुद्र में गति 35 समुद्री मील होती है। अब देखिए गश्ती जहाज क्या होते हैं, तो जो समुद्र में सीमाएं होती हैं उन पर गश्त करने के लिए, उनकी निगरानी रखने के लिए गश्ती जहाज उपयोग में लाए जाते हैं। तो अभी सेशेल्स ने भारत से गश्ती जहाज मांगे थे, तो भारत ने जो है 100 करोड़ रुपए के गश्ती जहाज जिसका नाम है पीएस जोरोस्टर, वो जो है सेशेल्स को सौंपे हैं। अब देखिए सेशेल्स यहाँ पर न्यूज़ में आ गया, तो सेशेल्स की जो है कैपिटल करेंसी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगी। तो आइए आपको बता देते हैं, यहाँ से स्टैटिक का प्रश्न बन सकता है कि सेशेल्स की राजधानी क्या है, तो सेशेल्स की राजधानी है विक्टोरिया। सेशेल्स की मुद्रा क्या है, तो रुपया जो है वो सेशेल्स की मुद्रा है। और सेशेल्स किस महाद्वीप का हिस्सा है, तो अफ्रीका महाद्वीप का हिस्सा है सेशेल्स, ठीक है। तो ये तीन स्टैटिक के प्रश्न बन सकते थे, इस प्रश्न के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी दे दी गई है। चलिए प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। और ये दिवस से प्रश्न यहाँ पर आ गया है, तो विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 9 अप्रैल, ऑप्शन बी है 10 अप्रैल, ऑप्शन सी है 8 अप्रैल या फिर ऑप्शन नंबर डी है 7 अप्रैल। तो विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? चलिए आंसर की बात करते हैं, फिर आपको इस प्रश्न के बारे में पूरी स्टैटिक जानकारी देंगे। देखिए सही आंसर है बी, यानी कि 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है, जो कि अभी मनाया गया है कल के ही दिन। चलिए आपको कुछ अतिरिक्त जानकारी देते हैं। तो देखिए विश्व होम्योपैथी दिवस होम्योपैथी और चिकित्सा की दुनिया में इसके योगदान के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 10 अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? कि होम्योपैथी में लोगों की जागरूकता बढ़े, इसलिए 10 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन जर्मन चिकित्सक डॉक्टर क्रिश्चियन सैमुअल हैनीमैन की जयंती को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। तो किसकी जयंती पर मनाया जाता है? डॉक्टर का नाम आपको याद रखना है, डॉक्टर क्रिश्चियन सैमुअल हैनीमैन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर भारत सरकार के द्वारा कुछ कार्य किए गए हैं अभी हाल ही में। तो आयुष मंत्रालय और केंद्रीय होम्योपैथी अनुसंधान परिषद ने नई दिल्ली में 10 और 11 अप्रैल को दो दिवसीय वैज्ञानिक सम्मेलन का आयोजन किया है। इसी के ऊपर, किसके ऊपर? होम्योपैथी के ऊपर। कहाँ पर आयोजन किया गया है? तो याद रखना है आपको, नई दिल्ली में ये आयोजन किया गया है। कब? 10 और 11 अप्रैल को किया गया, यानी कल और आज दो दिन ये आयोजन चलने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं।
देखिए प्रश्न नंबर चार, महेश योगी का अभी हाल ही में निधन हो गया है, वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? ऑप्शन ए है सिनेमा, ऑप्शन बी है राजनीति, ऑप्शन सी है खेल जगत या फिर ऑप्शन नंबर डी है विज्ञान। जैसा कि आपको पता है निधन से भी प्रश्न आपकी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, तो ये एमपी की परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा। चलिए आंसर की बात करते हैं। सही आंसर इसका बी, यानी कि महेश जोशी राजनीति के क्षेत्र से संबंधित थे। देखिए इनके बारे में आपको कुछ जानकारी दे देते हैं। तो महेश जोशी का संबंध राजनीति से है, यह वरिष्ठ कांग्रेस नेता रहे हैं और उन्नीस सौ पिचासी में मध्य प्रदेश के राज्य मंत्री भी रह चुके हैं। अब इनका चुनाव क्षेत्र क्या था? तो इनका चुनाव क्षेत्र इंदौर हुआ करता था। इतनी सारी जानकारी आपके लिए यहाँ से पर्याप्त हो जाएगी। इनका चुनाव क्षेत्र याद रखिएगा और किस पार्टी के नेता थे? तो कांग्रेस के नेता थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पाँच की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर पाँच देखिए, विश्व का पहला जीवित दाता फेफड़ा प्रत्यारोपण कहां पर किया गया है? ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है चीन, ऑप्शन सी है भारत या फिर ऑप्शन नंबर डी है उत्तर कोरिया। जैसा कि आपको पता, अगर किसी को कोरोना बीमारी अगर हो जाती है किसी को, तो सबसे ज़्यादा प्रभाव कहां पर पड़ता है? तो जो हमारा श्वसन तंत्र होता है, सबसे ज़्यादा प्रभाव श्वसन तंत्र पर पड़ता है। तो अभी हाल ही में कोरोना से ग्रसित एक रोगी को जीवित फेफड़ा जो है वो प्रत्यारोपण यहाँ पर किया गया है। तो कहाँ पर किया गया है यही आपसे पूछा गया है। महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा क्योंकि ये कोरोना से संबंधित है। चलिए आंसर की बात करते हैं। सही आंसर ए यानी कि जापान में यह प्रत्यारोपण किया गया है। चलिए देखते हैं। तो देखिए, जापान की एक महिला जीवित दाता फेफड़ा प्रत्यारोपण प्राप्त करने वाली विश्व की पहली कोविड रोगी बन गई है, यानी कि जापान में यह प्रत्यारोपण किया गया है। तो कोरोना वायरस से हुई क्षति के बाद उनके फेफड़ों का प्रत्यारोपण किया गया, जिसमें उन्हें उनके पति और उनके बेटे के फेफड़ों के खंड दिए गए। देखिए पूरे फेफड़े यहाँ पर नहीं दिए गए हैं, फेफड़ों के छोटे फेफड़ों के छोटे-छोटे जो खंड होते हैं, छोटे-छोटे पार्ट जो होते हैं, वो यहाँ पर प्रत्यारोपित किए गए हैं। किस विश्वविद्यालय ने किए हैं ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। तो क्योटो विश्वविद्यालय अस्पताल में इस प्रक्रिया को पूरा करने में लगभग ग्यारह घंटे लगे। तो जापान में क्योटो जो विश्वविद्यालय है वहाँ पर इस प्रक्रिया को अंजाम दिया गया है। पहले कोविड रोगी यह महिला बन गई है। कहाँ पर यह प्रत्यारोपण हुआ है? तो जापान में हुआ है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर छः की ओर चलते हैं। तो देखिए प्रश्न नंबर छह यहाँ पर नियुक्ति से संबंधित आ गया है। हर एक आयाम को यहाँ पर कवर करते हुए हम बढ़ रहे हैं। निधन भी कवर कर लिए, नियुक्ति भी कवर कर ली, क्या चीज़ें नई हुई हैं वो भी कवर कर ली, ठीक है, कहाँ पर ये प्रत्यारोपण किया गया वो भी कवर कर लिया, हर एक चीज़ यहाँ पर कवर करेंगे। और प्रश्न नंबर छः की बात करते हैं तो भारत के नए राजस्व सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नए राजस्व सचिव के रूप में ऑप्शन ए है डॉक्टर हर्षवर्धन, ऑप्शन बी है तरुण बजाज, ऑप्शन सी है गिरीश चंद्र मुर्मू या फिर ऑप्शन डी है राजीव गाबा। चलिए इसका आंसर देखते हैं, फिर आपको इन सारे ऑप्शन के बारे में पूरी जानकारी देते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि तरुण बजाज को राजस्व सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो बाकी के जो तीन ऑप्शन है सर वो कौन है, उनके बारे में भी बता दीजिए। तो चलिए उनके बारे में भी आपको बता देते हैं। तो देखिए केंद्र सरकार ने वित्त मंत्रालय के तहत नए राजस्व सचिव के रूप में तरुण बजाज की नियुक्ति को मंजूरी दी है। अब डॉक्टर हर्षवर्धन की बात कर लेते हैं तो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जो है वो कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन है। बाकी के दो ऑप्शन की भी बात कर लेते हैं।
तो अजय सेठ की बात करते हैं तो वर्तमान कैबिनेट सचिव जो है वो आपके अजय सेठ हैं। जीसी मुर्मू की बात करते हैं तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जीसी मुर्मू हैं, अपने आपको पता ही होगा, अभी हाल ही में बनाए गए हैं कंट्रोलर एंड अटॉर्नी जनरल जो है आपके वो कौन है, जीसी मुर्मू हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सात की बात करते हैं। प्रश्न नंबर सात का आंसर भी दिख गया, चलिए कोई बात नहीं। प्रश्न नंबर सात है, अभी हाल ही में किस राज्य में चौदह दिन का मास्क अभियान चालू किया गया है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है उड़ीसा, ऑप्शन सी है अरुणाचल प्रदेश या फिर ऑप्शन नंबर डी है उत्तराखंड। सही आंसर है इसका बी, यानी कि उड़ीसा में अभी हाल ही में चौदह दिन का मास्क अभियान शुरू किया गया है। तो क्या होगा, क्या नियमावली होगी इन चौदह दिनों में, आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, उड़ीसा ने कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए 14 दिन का मास्क अभियान चालू किया है। इन दिनों में मास्क न लगाने पर पहली गलती पर एक हज़ार रुपये और दूसरी गलती पर दो हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। यानी पहली बार अगर आप बिना मास्क के पकड़े जाते हैं तो एक हज़ार रुपये जुर्माना है। अगर आप वही गलती दोबारा मतलब बिना मास्क के पकड़े जाते हैं तो आप पर दो हज़ार रुपये का जुर्माना लगेगा। उड़ीसा सरकार ने यह चालू किया है। चलिए उड़ीसा की राजधानी की बात कर लेते हैं तो उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है और वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो नवीन पटनायक वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल कौन है? तो गणेशी लाल जो है वो उड़ीसा के राज्यपाल हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर आठ, अभी हाल ही में किस संगठन ने अपनी एक हैंडबुक जारी करने का फैसला लिया है? ऑप्शन ए है डीआरडीओ, ऑप्शन बी है इसरो, ऑप्शन सी है नीति आयोग या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। अब ये देखिए, ये जो टेक्निकल प्रश्न होते हैं ना, यही प्रश्न एग्जाम में कंपटीशन क्रिएट करते हैं, क्योंकि ऐसे प्रश्नों को लोग छोड़ देते हैं, याद नहीं करते हैं, क्या करना है, ये प्रश्न थोड़ी आने वाला है। लेकिन जैसा कि आपको पता है, आपकी परीक्षा में हर एक एंगल से प्रश्न आएगा, इसीलिए हम हर एक प्रश्न को यहाँ पर कवर करने का प्रयास करते हैं जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से डेली करंट अफेयर में महत्वपूर्ण होता है। इसीलिए इस क्लास का ही नाम है थ्री सिक्सटी डिग्री करंट अफेयर। ठीक है, चलिए तो इसके आंसर की बात कर लेते हैं, किसने अपनी एक हैंडबुक जारी की है? सही आंसर है सी, यानी कि नीति आयोग ने यहाँ पर एक हैंडबुक जारी की है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए, अभी हाल ही में नीति आयोग ने 10 अप्रैल को अपना ऑनलाइन विवाद समाधान हैंडबुक जारी की है। इस पुस्तिका का विमोचन किसने किया? तो सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश हैं डी वाई चंद्रचूड़ ने जो है वो इस पुस्तिका का जो है विमोचन किया है। इसका कार्य क्या है? तो ऑनलाइन माध्यम से जो विवाद होते हैं उनको समाधान करना, इस हैंडबुक का, हैंडबुक में सारी चीज़ें बताई गई उनको समाधान करने के बारे में। चलिए नीति आयोग की बात कर लेते हैं। National institute for transforming India इसका फुल फॉर्म होता है। वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो आपको पता है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो भारत के प्रधानमंत्री ही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। लेकिन उपाध्यक्ष की बात कर लेते हैं तो राजीव कुमार जो है वो इसमें वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर नौ की ओर चलते हैं। बाकी के दो ऑप्शन यहाँ पर दिए थे, तो डीआरडीओ के जो हेड हैं वो कौन है? तो जी सतीश रेड्डी जो है वो डीआरडीओ के हेड हैं और के सिवान जो है वो इसरो के हेड हैं। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर नौ की बात कर लेते हैं। तो मध्य प्रदेश के किस नेशनल पार्क में अफ्रीकी चीता लाए जा रहे हैं? ठीक है, आइए देखते हैं। ऑप्शन ए है वन विहार, ऑप्शन बी है पालनपुर कूनो, ऑप्शन सी है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और ऑप्शन नंबर डी है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। तो कहाँ पर जो है मध्य प्रदेश में नेशनल पार्क में अफ्रीकी चीता को लाया जा रहा है, ठीक है, लाया जा रहा है यहाँ पर। सही आंसर बी यानी पालनपुर कूनो में यहाँ पर लेकर के आया जा रहा है अफ्रीकी चीता को। आप कहेंगे सर ये तो बहुत पहले की बात है, लेकिन मेरे भाई अभी यहाँ पर क्या हुआ है कि विगत 25 दिनों से, चलिए पूरी जानकारी ही आपको देते हैं। तो मध्य प्रदेश के पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान में अफ्रीकी चीता लाने की योजना पर मुहर लग गई है। पिछले 25 दिनों से भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून के वैज्ञानिक यहाँ के वातावरण का अध्ययन कर रहे थे, ठीक है। अब इससे पहले तो बस कहा गया था कि हम अफ्रीकी चीता लाएंगे, लेकिन चीता को लाने से पहले यहाँ पर जो है वन्य जीव संस्थान के जो वैज्ञानिक होते हैं वो आकर के यहाँ पर निरीक्षण कर रहे थे, वातावरण उनके लायक है भी कि नहीं है। तो फाइनली उन्होंने बोल दिया हाँ यहाँ पर वातावरण बिल्कुल सही है, यहाँ पर अफ्रीकी चीताओं को लाया जा सकता है। तो अब यहाँ पर अफ्रीकी चीता कुछ ही दिनों में आपको देखने को मिलने लगेंगे, ठीक है। अब चलिए पालनपुर कूनो की बात कर लेते हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश static gk का प्रश्न यहाँ से बनेगा। तो देखिए पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान मुरैना और श्योपुर की सीमा पर स्थित है। इसकी स्थापना की बात करते हैं तो उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना की गई थी और 2018 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 10 की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर 10 है, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने किस प्लांट से रोज 60 टन ऑक्सीजन लाने का करार किया है? जैसा हमने आपको पहले ही बताया है, अगर किसी को कोरोना बीमारी हो जाती है तो क्या होता है, सबसे ज़्यादा असर जो है श्वसन तंत्र पर होता है और ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अब हर एक राज्य को ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है, इसी के अंतर्गत मध्य प्रदेश को भी ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है। तो इनमें से किस जो है पावर प्लांट से ऑक्सीजन को यहाँ पर मंगाया जा रहा है? ऑप्शन ए Bhilai steel power plant, option B है भेल भोपाल, ऑप्शन सी है दुर्गापुर स्टील पावर प्लांट, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर की बात करते हैं। सही आंसर ए यानी कि भिलाई स्टील पावर प्लांट से यहाँ पर मध्य प्रदेश रोज जो है साठ टन ऑक्सीजन को मंगाया करेगा। चलिए आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए अभी हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने उड़ीसा में स्थित भिलाई स्टील पावर प्लांट से 60 टन प्रतिदिन अतिरिक्त ऑक्सीजन लाने पर करार किया है, ठीक है। तो 60 टन प्रतिदिन अतिरिक्त ऑक्सीजन आया करेगी। कोरोना के बढ़ते प्रकोप में राज्य को लगभग 180 टन प्रतिदिन जो है ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ सकती है, लगभग 180 टन प्रतिदिन आवश्यकता पड़ सकती है, जिसकी पूर्ति करने के लिए यहाँ पर मध्य प्रदेश सरकार लगी हुई है। उत्तर प्रदेश से भी कुछ मंगाया गया है, उड़ीसा से भी मंगाया गया है। इस तरह मतलब कुल मिलाकर के 180 टन यहाँ पर आवश्यकता पड़ती है ऑक्सीजन की, ठीक है। चलिए कल हमने प्रश्न पूछा था आपसे, आइए देखते हैं कल के प्रश्न का सही आंसर क्या है और किस किसने बिल्कुल सही आंसर दिया है। तो कल के प्रश्न का सही आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में उपहार योजना चालू की गई थी। कल हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि उपहार योजना कहाँ पर चालू की गई है, तो उत्तर प्रदेश में जो है उपहार योजना चालू की गई है, ठीक है। और आज का प्रश्न जरा ध्यान दीजिएगा, आज के प्रश्न जिसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना है, तो गैरसैंण को किस राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी नियुक्त किया गया है? प्रश्न एक बार फिर से सुन, सुन लीजिए, गैरसैंण को किस राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया गया है? ये प्रश्न भी हम आपको पहले करा चुके हैं, अगर आपने वीडियो देखी होगी। ये प्रश्न हम अक्सर बार बार आपको रिवाइज कराते रहते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। देखिए कोई भी चीज़ अगर आप कमेंट कर देते हैं तो वो आपके दिमाग पर छप जाती है, फिर आप उस चीज़ को कभी भी नहीं भूलते हैं। तो कल के प्रश्न का सही आंसर किस किसने दिया? श्वेता गौतम, तृप्ति दुबे, सीमा माकड़े, इन सब लोगों ने बहुत अच्छा आंसर दिया है, पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ में दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कमेंट करने के लिए।
क्योंकि अगर आपने अब देखिए इन लोगों से अगर आप कभी भी ये प्रश्न पूछेंगे उपहार योजना किसकी है, तो ये सोते में भी आपको आंसर दे देंगे कि उत्तर प्रदेश सरकार की है उपहार योजना, ठीक है। तो याद रखिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, इससे आपके दिमाग में चीज़ें एकदम छप जाती हैं। चलिए, अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि हम डेली आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकर के आते रहते हैं। बाकी हम बात करते हैं MPPSC वालों के लिए, तो कल हमने प्रैक्टिस सेट यहाँ पर अपलोड किया था भारतीय इतिहास और मध्य प्रदेश इतिहास का, और आज हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं मध्य प्रदेश की राज्य व्यवस्था और भारत की राज्य व्यवस्था यानी पॉलिटी का प्रैक्टिस सेट। तो जरूर देखिएगा, दोपहर में लगभग 12 बजे हम ये वो वीडियो आपका अपलोड कर देंगे। अपना नंबर भी कमेंट बॉक्स में कितने नंबर आपके आए हैं जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।